हेलो फ्रेंड, मैं रुचि वर्मा आपका हमारे चैनल पे फिर से स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको आलू और मूंगफली की सब्जी बनाकर दिखाएंगे। ये सब्जी बहुत ही टेस्टी होती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए चलिए देखते हैं हमें किन-किन सामग्रियों की ज़रूरत है। मूंगफली की सब्जी बनाने के लिए हम आधी कटोरी मूंगफली लेंगे, एक बाउल लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इन मूंगफलियों को हम भिगो के रख देंगे। मूंगफली को हमें तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखना है। तीन से चार घंटे हो चुके हैं, हमारी मूंगफली भी भीग चुकी है। अब हम दो आलू लेंगे और इन्हें छील लेंगे। इनके मीडियम साइज़ के हम पीस काट लेंगे। बारीक कटा हुआ एक बड़ा प्याज, कसा हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च दो से तीन, चार से पांच कलियां बारीक कटी हुई लहसुन की, भुना हुआ जीरा पाउडर आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, एक चुटकी हींग, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, गरम मसाला, बारीक कटा हुआ एक बड़ा टमाटर। गैस पे अपना भगोना चढ़ाएंगे। भगोना हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम लहसुन की कलियां डालेंगे और इसे चला लेंगे। लहसुन हमारा पक चुका है। अब इसमें हम प्याज डालेंगे और इसे चला लेंगे। प्याज हमारा पक चुका है। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर को हमें बिल्कुल मीडियम आंच में पकाना है।
टमाटर हमारे पक चुके हैं, अब इसमें हम मसाले डालेंगे। धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, जीरा पाउडर, हींग, थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अपने मसालों को हम चला लेंगे। मसाले को हमें बिल्कुल मीडियम आंच पे पकाना है। हमारा मसाला भुन चुका है। अब इसमें हम भीगी हुई मूंगफली और आलू को डालेंगे। इसे चला लेंगे हम। तीन से चार मिनट के लिए अपनी मूंगफली और आलू की सब्ज़ी को हम फ्राई कर लेंगे। हमारी सब्ज़ी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। फ्रेंड, आप पानी कम ज़्यादा डाल सकते हैं, जैसी आपको ग्रेवी पसंद हो। अपनी सब्ज़ी को हम ढककर पका लेंगे। इसे हमें दस मिनट के लिए ढककर पकाना है और बीच-बीच में इसे हमें चलाते भी रहना है। दस मिनट हो चुके हैं। अब हमारी सब्ज़ी भी बनकर तैयार है। इसे हम चला लेंगे। हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है। अपनी हम गैस को बंद कर देंगे। इसमें हरा धनिया पत्ती डालेंगे।
और इसे चला लेंगे। अपनी सब्जी को हम बाउल में सर्व कर लेंगे। फ्रेंड, हमारी आलू और मूंगफली की सब्जी बनकर तैयार है। फ्रेंड, अगर आपको हमारी आलू और मूंगफली की सब्जी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप हमें लाइक और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। Okay friend, bye.